आज की इस वीडियो में हम dd free dish को लेकर ही बात करेंगे और जानेंगे कि देखे जाने वाले चैनल्स अब dd free dish पर लौटना क्यों नहीं चाहते। जहां एक तरफ हमारे सवाल ये हैं कि dd free dish के बारे में तो यही बताया गया था कि देखे जाने वाले चैनल्स वापस लौट रहे हैं, तो दूसरी तरफ अब कुछ आर्टिकल्स में हमें यह भी देखने को मिला है, कुछ रिपोर्ट्स में हमें यह भी सुनने को मिला है कि आपके देखे जाने वाले चैनल्स आना तो चाहते थे लेकिन अब आएंगे नहीं, क्योंकि चारों में से दो चैनल्स जो आपके लिए 1 दिसंबर से ही लॉन्च होने वाले थे वो कहीं ना कहीं चैनल नंबर की समस्याओं को देखते हुए आगे नहीं आए और उन्होंने विड्रॉ करने का फैसला ले लिया है। तो इसके बारे में आपके लिए हम और भी डिटेल में बात करेंगे। चैनल पहली बार आए थे तो अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको हमारे वीडियोस के सबसे पहले जरूर मिले। बताना चाहूंगा कि dd free dish के ग्राहकों के मन में सवाल यही है कि जब हमारे लिए ई ऑक्शन रखी गई, देखे जाने वाले चैनल्स में Sony Pal और Colors Rishtey ने स्लॉट भी जीत लिया, तो कहीं ना कहीं ऐसा हुआ क्या कि उन्होंने अपने चैनलों को लॉन्च नहीं किया। तो जैसे कि हमने आपको पहले भी रिपोर्ट में बताया कि चैनल नंबर की समस्या सामने आई और हुआ क्या, dd free dish ने आगे के चैनल नंबरों को देने से मना कर दिया और ब्रॉडकास्टर ने यहाँ पर यह फैसला ले लिया कि हम फिलहाल dd free dish से बाहर ही हो जाते हैं। अब इसमें dd free dish का तो दोष नहीं, लेकिन हाँ dd free dish के ग्राहकों के साथ ना इंसाफी जरूर हो गई, क्योंकि उनको एक उम्मीद जगा दी गई कि dd free dish में आ रहे हैं 1 तारीख से, और उसके बाद dd free dish की सबसे बड़ी गलती ये है कि जब ब्रॉडकास्टर ने यहां से एग्जिट ले लिया, अपने चैनलों को लॉन्च करने से पहले ही विड्रॉ करने का फैसला ले लिया, तो उसके बावजूद अभी तक ऑफिशियली ट्वीट के प्लेटफॉर्म पर इसके बारे में जानकारी क्यों नहीं दी गई है। जब लोगों के द्वारा सवाल पूछे भी जा रहे हैं उसके बावजूद भी लोगों के सवालों को इग्नोर क्यों किया जा रहा है। आखिर ऐसी क्या वजह हो गई है कि dd free dish को इसके बारे में लोगों को सूचित करने में परेशानी हो रही है। मेरे ख्याल से तो देखिए, जो है पब्लिक के सामने आना चाहिए, dd free dish को ऑफिशियली डिक्लेरेशन करनी चाहिए कि जो चैनल आने वाले थे वो उसका रीजन क्या है कि वो क्यों नहीं आ रहे, क्योंकि यहाँ पर हम जितनी बातें करेंगे उतनी हमें सामने मिलेंगी सुनने को, क्योंकि कुछ कह रहे हैं कि ऐसी प्रॉब्लम है, कुछ कह रहे हैं वैसी प्रॉब्लम है, लेकिन बेसिकली प्रॉब्लम तो हमें जो सामने आई है वो यही है कि कुछ ब्रॉडकास्टर्स का भी दबाव है, कुछ चैनल नंबरों की भी समस्या है, जिसके कारण ये देखे जाने वाले चैनलों ने आने से पहले ही अपने आप को बाहर निकाल लिया। तो बहुत से दोस्तों ऐसे सवालात हैं जिसको लेकर इस वीडियो में बात होनी चाहिए और कहीं ना कहीं dd free dish को इसकी सच्चाई को लोगों तक उजागर करना चाहिए, लेकिन वो सच्चाई सामने क्यों नहीं रख रहे हैं इसके बारे में थोड़ी जो है सोचने वाली बात होगी। और यहाँ अगर हम स्थिति को देखते हैं तो जो दो बाकी चैनल्स के बारे में हम बात कर रहे थे कि शायद Star Utsav और Zee Anmol जो अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किए थे वो भी आ जाएंगे, तो 65 e auction में उनकी भी जो उम्मीदें हैं वो खत्म हो गई हैं, क्योंकि आर्टिकल में जो हमें बताया गया है उसके मुताबिक ये दोनों चैनलों ने भी पहले ही विड्रॉ कर लिया।
तो कहीं ना कहीं आप जो DD free dish 65 e auction को जो एक बार कर रहा है वो कहीं ना कहीं दूसरे चैनलों को मौका देने के लिए कर रहा है, क्योंकि जहां इन देखे जाने वाले चैनलों ने DD free dish का भी समय खराब किया, ई ऑक्शन भी खराब की, तो भाई DD free dish चाहता है कि इस बार किसी दूसरे चैनल को तो मौका मिले, कुछ वक्त के लिए तो हम अर्निंग कर लें, जो कि हमने 3 महीने का समय हमारे पास है अभी, लोगों को भी कुछ ना कुछ मनोरंजन मिल जाएगा। अब बात तो यही आती है कि अगर ये चैनल आना ही नहीं चाहते हैं तो कौन से चैनलों को DD free dish इस बार मौका देने वाला है, क्योंकि फिलहाल की बात करते हैं तो MPG2 में केवल 2 ही स्लॉट्स खाली बने हुए हैं जिसको वे मौका दे सकते हैं। आपकी नजरों में ऐसा कोई चैनल है जो कि आपको लगता है कि DD free dish पर आना चाहिए और वह अभी तक अवेलेबल नहीं है? जो भी सवाल हो, जो भी राय हो, नीचे आपका कमेंट बॉक्स में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार।